केसे हैं आप सब लोग तो हम लोग CBC का सामपल पिपर सॉल्व कर रहे थे और आज इसकी आखरी क्लास यानिकी फिफ्थ पार्ट है और मैंने बाकी जो फोर्थ पार्ट है उसके अंदर पूरा खतम कर है इनके पास 12% debenture है शुरू में यानि कि ओपनिंग में और एंड में जो है वो है 1,60,000 के debentures यह जो 12% होता है इसको बोलते हैं interest rate या coupon rate additional point में लिखा हुआ है interest on debenture half yearly जाता एक 30 सितंबर को दूसरा 31st March को और जो debenture redeem हुए है वो 30 सितंबर 2019 को redeem हुए है बात को समझना साल के शुरू में debenture थे कितने के 2,00,000 रुपए के और 30 सितंबर तक 2,00,000 ही रहा फिर 30 सितंबर को debenture redeem कर दिया 40,000 का और लास्ट में debenture कितने का बचा है 1,60,000 यानि कि इस period तक debenture रहे 2,00,000 के और इस period तक debenture रहा 1,60,000 का interest का rate 12% समझ रहे हैं बात को तो आपको बताना है कि interest on debenture कितना होगा तो अगर हम सबसे पहले बात करें 2,00,000 इस 2,00,000 का आपको निकालना है 12% 2,00,000 का 12% और कितने महीने का आप निकालो एकला 6 मंत का और जैसे ही आप 6 महीने का पे कर देते हो तो बचता कितना एक लाग साथ हजार एक लाग साथ हजार का निकालेंगे 12% और कितने महीने का छे महीने का तो दो लाग का 12% अगर आप निकालते हो तो यह बनता है इंट्रेस्ट हमारी पेमेंट होगी और जो डिबेंचर रिडीम हुआ है 40,000 का वो डिबेंचर भी माइनस होगा तो टोटल फाइनसिंग में जो आउट फ्लो होगा वोगा 61,600 यानि कि इसका जो सही ऑप्षिन आएगा वो आएगा ऑप्षिन नमबर सी यानि कि 61,600 इतना पैस आपको यह सारी केलकुलेशन वर्किंग नोट में करना है रफ में करना है कहां भी करो बस आपको सेव टिक करना आपको अंसर मिल जाएगा नमबर मिल जाएगा वहां पर करेंट रिषयो क्या होगा अगर वर्किंग कैपिल जीरो एतो बच्चो मुझे आप बताओ वर्किंग कैपिल का फॉर्मूल यह बर्किंग कैपिल लियेटी और बराबर होगा और current ratio का formula है उता है current asset upon current liability और दोनों बराबर है तो cut के जो current ratio आएगा वो आएगा 1 तो सही answer जो होगा class class का होगा 1 यानिकि ये 1 answer आएगा अगर working capital 0 है यानि current asset current liability के बराबर होगा तो उस situation में जो current ratio आएगा वो आएगा 1 ratio 1 25 which one the following is not a part of finance cost in statement of penalty plus finance cost होता है interest समझे बात को bank charges जो है वो finance cost बिलकुल नहीं होता bank charges interest नहीं है finance को raise करने के लिए जो खर्चा आता है चाहे डिवेंचर पे हो चाहे public deposit पे interest हो चाहे loss on issue of debentures हो यह सारा finance cost है कौनसा नहीं है तो bank charges जो है इसमें सबसे best answer है तो आप लगाओगे 25th का A which one of the following is not an investing cash flow कौनसी चीज़ investing में नहीं आती sale of land आता है marketable security तो कहां पे आता है cash and cash equivalent में यह सब चीज आएगा investing में लेकिन जो आपने marketable security यानि की short term investment को खरीदा बेचा वो सब class जो है cash and cash equivalent में आता है वो इसके अंदर नहीं आता प्रपोस डिविडेंड प्रपोस हुआ है अभी पेर्ड नहीं हुआ है तो यह होती है contingent liability और इसी लिए class यह contingent liability है तो यह balance sheet के footnote में आता है आप कभी भी प्रपोस डिविडेंड को balance sheet के अंदर अब नहीं देखोगे वो balance sheet के नीचे आता है हमेशा वो contingent liability है sir contingent liability क्या होता है ऐसी liability जो किसी situation के उपर depend करता है कि वो liability होगी या नहीं होगी 28 question the dash may indicate that form is experiencing stock out and loss sales देखो यह जो inventory turnover ratio होता है वो बताता है class stock out and loss तो आप लगा देना इसका भी 28 का इसका नाम है inventory turnover ratio आपने पड़ा भी है इसका formula क्या होता है comment करके सब लोग दिखतें कितने लोगों को knowledge है inventory turnover ratio का formula क्या होता है कितने लोग बता पाते है करेंट ratio जो है वो 3 ratio 2 है accountant चाहता है ratio को 2 ratio 1 में maintain करना बात को ध्यान समझना यह है 3 लाक रुपए और यह है 2 लाक यह है CA और यह है CL तो current ratio जो आएगा वो 3 ratio 2 होगा और accountant चाहता है कि ratio 2 ratio 1 हो जाए तो अगर हम यहां से घटा दे 1 लाक रुपए यहां से भी घटा दे 1 लाक त जाएगा 2 ratio 1 यानि कि अगर हम current liability की payment कर दें cash से तो ratio जो है वो 2 ratio 1 मेंटेन हो जाएगा चेक करना क्लास repay bill payable ठीक है purchase goods नहीं short term loan नहीं यानि कि option A जो है वो ही इसका correct answer 29 का option A जो है वो correct 33 marks question 30 question जड़ा फटाफट देख के बना लेते हैं calculate proprietary ratio formula तो पता होगा आपको proprietary ratio का formula क्या होता है shareholder fund upon total assets मैं solve कर लेता हूं यहां पर पहले मैं given information लिख लेता हूं question की question 30 proprietary ratio का formula है shareholders fund upon total asset जो proprietary ratio है वो क्या है class 2 upon 1 shareholder fund जो है वो शेयर होल्डर फंड अपान टोटल असेट तो शेयर होल्डर फंड तो हमको यहां पे दिया हुआ होगा चेक करो अन्हें total asset ratio दिया हुआ है debt दिया हुआ है कि धक्रण टोटल योट्डीर देट तैक रिशयो दिया हुआ है हमें निकालना पर प्रप्रिटर लोग्ट्रश उपान यॉदिया हुआ गदाल तो अब आपको डेट जो दिया हुआ थो पांच पास आयेगा 10,00,000 रोपीज, एकुटी शेर क्यापिटल जो है, जहान समझना, एकुटी शेर क्यापिटल जो है, वो 0.5 मतलब हाफ टाइम आफ डेट, तो डेट पांच लाख है, तो एकुटी जो है, हाफ होगा, तो वो धाई लाख होगा, और जो प्रेफरेंश शेर क्याप और जो 9 अनेट्र प्रॉफिट है नेड्र फॉफिट हम लों हमेश्वा पॉफ्ट सेयं यह एपकिश्य सेथिचार यह सब को ए्ड चाओब करें गच emoz ओके यह टोटल कितना अच्छा है 25 प्लस यहां पे 8,50,000 प्लस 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 मतलब कुल मिला के प्लस होता है तो शेर होल्डर फंड हमारे पास आ गया है आप चेक कर लो प्लस यह 20,00,000 है 6,25,000 नहीं आएगा 62,500 आएगा ठीक है 62,500 आएगा 62,500 आएगा यह क्या था ना आप अच्छिस परसेंट 62,500 आएगा तो टोटल आएगा 9,12,500 तो और जो उपर रेश्यो है टोटल असेट तो दस लाग का आ गया है और यह आगा 9,12,500 दिवाइड बाइ 10,00,000 तो यह आएगा 0.9125 यह आगे क्लास आपका प्रोप्राइटर रेश्यो 0.9125 रेश्यो 1 वह क्लास यहां तक अब इसका ओप्शन का है वह क्लास अपने आप बना ले ना आप इंट्रस्ट कवरेज रेश्यो प्रॉफिट विफोर इंट्रेंट यह आएगा इंट्रेस्ट कवरेज रेश्यो 31 कोशिन देख लेते हैं हमें बनाना है देखो ऑप्शन में आता है 31 में एक तो आपको कंपेरेटिव स्टेटमेंट दिया हुआ है एक कॉमन साइज तो आप कोई भी एक जो है वो बना सकते हो आपको अच्छा लगे मैं हमेशा पहला ही बना कर देता हूं तो पहला ही बना जीता हूं मैं कंपेरेटिव स्टेटमेंट बनाना है प्रॉफिन लॉस तो कैसे बनाना है मैं पूरा का पूरा स्वाल्व करके दे का आप देखलो 31 कॉस्ण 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 मारं 31 अप लेखो फटा फट अफट अपर अधिव स्टेटमेंट बहुत एजी है क्लास अपत अनल यॉस और ये अन टिलिग देना आप यहां पर अधियु अधिटमेंट अधिव फोफित ऑन लॉस तो यहां पर सबसे पहले आएगा पर्टिकुलर्स नोट्स उसके बाद आएगा टू थाउजन एटीन नाइनटीन टू थाउजन नाइनटीन ट्वेंटी अप्सलूट चेंज सबसे पहले इसके अंदर आता है रेविन्यू फ्रॉम आपरेशन आपको रेवन्यू फ्रॉम आपरेशन दिया हुआ होगा आप चेक करो 20 लाक्स और यह आएगा 20 5 लाक्स अप्सलूट चेंज है 5 लाक्स चेक है और परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हैं बताओ आप्सलूट चेंज अपोन प्रीवियस यह इन्टू हंडरेड तो क्लास यह आएगा आपका 25 परसेंट तो अप्सलूट चेंज है 5 लाक्क का अपॉन प्रीवियस यहर का जो है वह कितने गया क्लास 20 lakhs into 100 तो यह आएगा आपका 25 परसेंट यह हो गया आपका 20 lakhs 25 lakhs टोटल हो गया यह आपका लिखलो आप टोटल रेवेन्यू अब हम एक्सपेंस की लिस्ट बनाएंगे 25 परसेंट अब बनाएंगे कुछ एक्सपेंस की लिस्ट एक्सपेंस की अंदर सबसे पहला आता है कॉस्ट ऑफ माटेरियल कोस्ट ऑफ अंध्यरियल्स तो वह आपको यहां दिया हुआ है 10 lakhs कि सब कुछ दिया हुआ है बस आप कुश्चिन देखो नाए यहां पर देखो सब कुछ गीवन है यह लाग और थर्टिन लाग चेक करो दिआ हुआ हूँ 10,00,000 और 13,00,000 इस इस अधर एक्स्पेंस निल और 120 यह आएगा 10,00,000 और 13,00,000 यहां पर आएगा 3,00,000 3,00,000 को डिवाइड दे देंगे 10,00,000 से इंटू 100 जो कि बनेगा 30% cost of material के बाद होता है अधर एक्सपेंस other expenses तो यह निल है और यह है 1,20,000 तो यहां पर भी class आएगा 1,20,000 और 0 को अगर हम देखे तो उसमें कोई change ही नहीं समझे बात को absolute change की बात करें तो है 1,20,000 पहले 0 था और 1,20,000 रोगा percentage की बात करें पहले से कितना पर सुन इंक्रीस हुआ है तो यह नॉट डिफाइन है अब इन दोनों को जोड़के हम निकाल लेंगे टोटल है expense इन दोनों को जोड़के हम पर आ जाएगा चल रोटल को एक्सपेंस एतो टैंलाक है आएगा यह आएगा 14,20,000 और यह आएगा 4,20,000 और यह आएगा 4,20,000 और यह आएगा 4,20,000 और यह आप्सलूट चेंज क्या से निकालते हैं बताओ current year minus previous year 25 minus 20 25 minus 20 13 minus 10 120 minus 0 14,20,000 minus 10,000 420 और 4,20 को अगर आप डिवाइड दोगे 10,00,000 से इंटो 100 तो यह आएगा 42 परसेंट अब अगर टोटल रवेन्यू में से टोटल एक्सपेंस माइनस कर देंगे तो हमारे पास जो आएगा वो आएगा प्रॉफिट विफोर टैक्स टोटल रेवेन्यू माइनस टोटल एक्सपेंस आएगा प्रॉफिट विफोर टैक्स 20 मेंसे 10 जाएगा तो प्रॉफिट विफोर टैक्स जो आएगा वो आएगा 10,00,000 और 14,20,000 जो है मतलब कि 25,00,000 में से अगर हम 14,20,000 को माइनस कर दें तो यह आएगा आपका 10,80,000 यहां पर आएगा 80,000 और 80,000 को 10,00,000 से डिवाइड दोगे तो 8% इंटू 100 कर देना प्रॉफिट विफोर टैक्स में से माइनस करेंगे टैक्स टैक्स का जो रेट कोश्चिन में दिया हुआ है वो आपको चेक करो 50-50% दिया हुआ आप चेक कर लेना एकस का जो रेट है वो 50% है तो माइनस कर देते हैं 50% को यह 50% टैक्स है दसलाग का 50% कितना बनेगा 5,00,000 का 50% कितना बनेगा 5,00,000 कि यह आएगा 40,000 तो इहाएगा 40,000 तो फोर्टी थाओजन डिवाइड वाइग इंटू 100 यह भी आएगा आपका 8% रास्ट मैं वहार पास बचेगा वह बचेगा प्रॉफिट आफ्टर श यह बचेगा फड्य हमुझे हाओं यह बचेगा पॉरा-थोरी यो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन और नीच आप फारमल लिक दो गे हम च्रेइटेंट एर माइन स्प्रिवेस इन intended के आप neces ये हो गया पूरा का पूरा आपका कोश्य में 31 का सॉलुइशन आप देख लेना स्क्रिंशॉट अपना लास्ट कोशिन जो है वह आता है पेपर में 6 नंबर का और वह कैश फ्लो स्टेटमेंट का तो आजाओ जरा फटाफट कैश फ्लो स्टेटमेंट पे 32 प्रिपर कैश फ्लो स्टेटमेंट और फॉलिंग इन्फोर्मेशन गिवें दे बैलेंस शीट ऑफ रेल गा लिमिटेड आज तर्डिफर्स मार्च 19 और 31 मार्च 20 ध्यान रखना यह जो 19 है यह ओपनिंग है और जो 20 है वह क्लोजिंग है 31 मार्च 20 जो होगा वह क्लोजिंग हुआ है तो हम सबसे पहले आते हैं देखो क्लास एक चीज़ और सुन लेना अपको नहीं करना पैनांशल और कंप्यूटराइज में आता है तो यह जो कंप्यूटराइज एकांटिंग वाला पॉर्शन है इसको आपने नहीं करना कहीं स्को करने लग जाओ आप ठीक है एड दीजिया 50% लॉस ढहने ऋम यह लोß किसपर 50% विक वैल्यू परेकिस फेबुक वेलु पेकी असेट कितने की तीजैर की ड IP कितना लग गया दस हजार लोस है कितने कीख़ चाहिए और लॉस जो है वह 50 परेसंट किस पर है फुक वैल्यू पर थांद गूएраш आज़ना है तो जो sale value है वो कितनी होगी पांच हजार यनि 20 की चीज को पांच हजार में sale कर दिया और पंदरा हजार का हो गया नुकसान ये loss कैसे निकल के आया loss कैसे निकल के आया loss जो है वो 50% है book value का तो हमने अलग से दिया loss तो 20 हजार की कीमत है उसकी 50% जो है वो आपका loss चला गया है जो की बनता है 15,000 तो जो amount बचेगा class वो कितना बचेगा 5000 बचेगा जो amount बचेगा वो बचेगा 5000 वो sale value है तो अब हम इसकी मदद से account बनाएंगे तो जब भी आपको balance sheet के अंदर भी depreciation दिया हुआ है और नीचे कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है तो हम इसमें account बनाएंगे दो account ठीक है तो आजाओ सबसे पहले class working note पे working note question number 30 2 last question है सबसे पहले working note में बनाओगे आप जो account है हम वो बना लेते हैं जो account दिया हुआ है हमको तो एक तो आपको दिया गया machine दूसरा दिया provision for debt बना लेते हैं machinery account एक बनेगा machinery account दूसरा बनेगा provision for debt account machine account दूसरा बनेगा provision for debt account यह दो अकाउंट कब बनाते हैं जब balance sheet में भी depreciation और नीचे भी कुछ दिया हुआ हुआ हो asset में sale purchase buy balance bd 2 balance cd machine को opening balance है 2 balance bd machine को opening balance है buy balance cd machine का जो opening balance है वो दे रखाए 2 लाख रुपे और जो machine का closing balance है वो दिया हुआ हुआ है दो लाख 60,000 रुपे ठीक है मशीन को opening दो लाख रुपे दो लाख रुपे अब जो opening balance है 50,000 है depreciation का जो provision for depreciation का जो opening balance है वो 50,000 है closing जो है 60,000 अब यहां पर तीन चीजे कोशिन में दी गई है पहली बात machine को बेचा कितने में तो अगर 15 का loss है तो बेचा कितने में पांच में buy P&L loss loss जो हो रहा है वहां पर यह loss हो रहा है पंदरा हजार का और by accumulated depreciation लिखलो या provision for depreciation लिखलो वह 10,000 का है यह आएगा 10,20 और 30, 290,000 तो जो balancing figure है वह 90,000 आएगा और किस नाम साएगा 2 bank purchase परचेस जाता है investing से minus sales जो है वह investing में आएगा प्लस depreciation ओपरेटिंग में प्लस loss भी ओपरेटिंग में प्लस यह सारी चीज़े जो है class machinery में आएगा यह प्रोविजन फॉर डेप की बात करें तो मशीन में है बाइएक्युमूलेट डेप में लिखोगा टू लिखो चाहे प्रोविजन फॉर डेप लिखो वह सेम चीज़ा उसमें कोई डिफ्रेंस नहीं सेवेंटी थाउजन सेवेंटी थाउजन यह आएगा ट्वेंटी थाउजन और यह डेप्रेशिशन ऑपरेटिंग में प्लस होगा तो यह जो दो एकाउंट हमने बनाया है इससे चार चीज़े निकल के कैश फ्लो स्टेट्मेंट में चला जाएगा अब आते हैं एडेशनल पॉइंट नंबर टू पे क्या लिखा है चेक करो सब लोग डिवैंट्र इकत् pelo जो एकत्तीस मार्च बीस को रिडοवूर अगर इन्स यो लगेगा वह ऊपनींग पर लगेंग बेंचर माच साल के एंड में रिडीम हआ है तो शुरू में जो क्लास बैलेंस उस पे लेगा इंप्रेंस गाइग लाग का बारा परसं 1,002,000 का 12% जो कितना बनेगा 12,000 गो design. इंट्रेस्ट ऑन डिवैंचर जो है वो 1,002,000 का 12% जो बनेगा व्योगा व्योगा बनेंगा 12 गाल तो यह है क्लास पूरा का पूरा इंट्रेस्ट ऑन डेंचर अब इन चीजों को हमें रखना कहा है क्याश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर जो हमने बना रखा है इसको हमें रखे हैं कहां पर क्याश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर हेडिंग डालते हैं क्याश फ्लो स्टेट्मेंट कि एस पर कि एस थ्री विवाइस्ट ठीक है कम्पनी का नाम लिख दे रहा है जो भी कम्पनी का नाम है ठीक है फॉर कम्पनी का जो भी नाम है और उसके बाद यहां पर के आमाउंट अब्ध बिट्ल स पर्टिकलर्व पर्टिकलर्व इकद्व दीटेल है जो तो सबसे पहले क्लास हम काम करेंगे पूरा का पूरा फॉर्माट हम बना लेते हैं ओपरेटिंग इन्वेस्टिंग फाइनसिंग यह थोड़ा सा चोटा करके यह पहला एक्टिविटी होता है उसमें हम लिखते हैं मैंने क्याश फ्लोग पुरा पढ़ा रखा है आपको आप प्लेलिस्ट में जाके क्याश फ्लोग के वीडियो धून सकते हैं कैश फ्लोग स्ट लिख सकते हों बी में क्याश फ्लोग फ्रांव इंवेस्टिंग एक्टिवितीज प्लोड़ा सा स्पेस छोड़के और फ्लोग फ्रांग फाइनसिंग एक्टिविती तीन चार लैन छोड़के लिख देना डी में कश and cash equivalent और आपको पता ये cash and cash इक्रण क्या होता है A plus B plus C इसमें plus करते है opening cash जो बन के आएगा हमारे पास वो आएगा क्या closing cash अगर ये बबराबर है तो इसका मतलब सही है और बबराबर नहीं है तो मतलब कुछ निस्टेक है खेर जो हमने अभी तक बनाया है उसमें हम लोग लिख लेते हैं फटाफट सेल ओप मशिनेरी हमारा 5000 आ रहा था आपने वह वर्किंग नोट बना रखा है फिस आपने परचेज ओफ मशिनेरी हो भर्चेज ओफ मशिनेरी हो वह माइनस होगा क्यों कि सेल करने से पैसा आता है और यंदे परेशन पूरे साल का है और लॉस जो है वह 15000 का है तो यह ओपरेटिंग में आता है लॉस ठीक है loss on sale of machinery 15,000 और depreciation during the year पुरे साल का जो depreciation है वो 20,000 है पुरे साल का depreciation है वो 20,000 है और loss on sale of machine जो है वो 15,000 है आगे बास समझ यह हो गया पूरा loss 15,000 है loss on sale of machinery और depreciation जो है 20,000 है और interest जो है वो 12,000 है तो यहाँ पे लिखते है interest expense interest expense वो 12,000 है और यही interest financing से क्या होता है minus भी होता है interest paid by venture holder को तो interest देना ही पड़ेगा तो हमने additional point का सारा का सारा काम कर लिया और अब हम line by line point को पढ़ते हैं जो भी जैसे दिया होगा वैसी करते चले जाएंगे तो सबसे पहले मुझे दिख रहा है share capital दो लाग से धाई लाग हो गया यहां फाइनांसिंग में issue of shares 50,000 share जो है वो दो लाग से धाई लाग हो गया issue of shares 50,000 इसको मत देखना नीचे नोट नमर वन पे जाना नोट नमर पे लिखा है ट्रांसफर टू जनरलिजब पहले पचास जार था जनरलिजब में अब 20,000 आ गया can see what cityаров टो जनरलिजब जो है अ सतर अजार राघ्रल यहां पर सबसे ऊपर लिखेंगे रासफर टू जनरलिजब कि है लिखते है मैं अ के ऊषओज़ तो जिमनलेज़व गया त्व्टी थाउजंड और जो नेट प्रॉफिट है इस कोशिन में नहीं दिया हुआ है तो आप इसको छोड़ दो कितने से रेडीम हुआ है बता हुजरा Redemption of Demчив कि the new औंप्यख्स गिजह कि मेंशन Reliant MP2 आप्ट्रभंतों के को इता स्पारेट्र के बाद है करेंट लियाबिले टी can हें ओपरेटिं के लास्ट पॉर्षन में तो चै例ी मेंक्रीज इन खरेटर प्लस होगा increase in creditor कितना plus कर दोगे 20,000 40,60 हो गया और increase in bill payable वो भी 80,000 आएगा plus में increase in bill payable यहां एड लिग देना ओके तो creator का काम हो गया class bill payable का भी काम हो गया अब other current liability में outstanding expense है तो वो decrease in outstanding expense है तो minus हो जाएगा डिक्रीज इन आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस वह आपने माइनस कर दिया फिर करेंट जो फिक्स असेट है वो टेंजिवल इंटेंजिवल इंटेंजिवल नूट नूबर 6 इंटेंजिवल में आपको सापसाप लिखा गुडविल राइट ओफ वह उपरेटिंग में सबसे अब होगया 2000 तो गुडविल कितना राइट आफ हुआ है 8000 अब लोन एडवांस तो लोन जो है वह एक लाग का था आपने लोन जो 30,000 का और दे दिया लोन इंट्वेस्टिंग में देखो लोन अडवांस लोन अडवांस कितने का लोन दे दिया 30,000 का उसके अध करेंट अस इंवेंट्री इंक्रीज हो रहा है इंक्रीज इंवेंट्री देखो इंक्रीज इंवेंट्री ओपरेटिंग में यह लेस होगा इंक्रीज इन इंवेंट्री तो इंवेंट्री पहले कितने का चेक करो 70 और फिर होगे 90 तो इंक्रीज इंवेंट्री कितना हो गया 20,000 और इन्क्रीज़ेंट्रेड्रीवेबल वह भी 20.000 का एक क्याशेंट्रेड्री रॉसरेड्री ट्रीड्रीड्रीवेबल वह दो आता नहीं तसे छोड़ दो अब इंवस्टिंग पंचलिक टॉटलिक्र लेतर उंँहाये वह आराम से हो जाएगा इन्वस्टिंग जो वो आपका 5000 है माइनस 120 इंवेस्टिंग का आ गया माइनस का एक लाग 15,000 पाइनसिंग का आ गया 50,000 माइनस 32 एटीन थाउजन आ गया यह जो एटीन थाउजन है इसको हम लोग क्या लिखेंगे इसको हम लिखेंगे नेट कैश लो फ्राम पाइनसिंग अक्टिविटी और यह एक लाग 15,000 है वह नेट कैश यूजड इन बता है क्यों लिखा है फिगर माइनस में आ रहा है यूजड इन investing activity नेट cash used in investing activity operating का answer class total कर लो operating का कितना answer आ रहा है operating का answer total कर लेते हैं operating का answer यहां total करो operating का देखो यह रहा तो सबसे पहले यह 20,000 आड़ करके हां लिख दो यह जो 20,000 है यह 20,000 है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्रा ओर्डिनरी आइटम और इन सब को एड कर दोगे आप यह आएगा कितना बीस बीस चालिस पचास पचपन यह आएगा ओपरेटिंग प्रॉफिट ओपरेटिंग प्रॉफिट विफोर वर्किंग क्यापिटल चेंज और यह आएगा पचपन और प्लस बीस तो यह आएगा हमारे पास तोटल तो पचपन है प्लस बीस ऊपर है पचपन प्लस बीस कि सेवेंटी फाइव थाउजन इसको एड करते हैं ट्वेंटी प्लस एटी वन लाक माइनस फाइव थाउजन और माइनस फॉर्टी थाउजन यह आगा पचपन हजार ओड करके जब आता है तो आएगा वन लाक थुख थाउजन यह प्लस का आ रहा है नाक थाउजन लिखेंगे नेट कैश कि लो फ्रॉव फ्रॉम ऐपरेटिंग और परेटिंग हम आपरेटिंग इंवेस्टिंग इरा ओपरेटिंग का ए यह इनवेस्टिंग का भी क्याशन कैश्ट निकालना है ए प्लस बी प्लस सी तो 130 प्लस 18 माइनस 1,15,000 ए प्लस बी प्लस या रहा है 33,000 इसमें हम एड़ करेंगे opening cash तो यह अपने आप closing cash के बराबर आना चाहिए तो यह चेक करेंगे यह closing cash जो है 98,000 का आना ही चाहिए अगर यह आ गया तो पूरा ठीक है आप screenshot ले लो यह question हमारा हो गया पूरा complete और इसके साथ हमारा पूरा पेपर सॉल्फ हो गया ऐसे ही क्लास आपको examination में solve करना है अराम से देखो question जो है solve हो जाते हैं तो आप अराम से 45-50 मिनिट में यह पूरा पूर्शन जो है इसके बाद में रिवीजन कराऊंगा पूरा कोर्स एस पर न्यूस इलवस फिर आपके प्रैक्टिस पेपर mcq हर एक चैप्टर का mix mcq फिर उसके बाद क्लास हम देखेंगे previous year के कौन-कौन से question से और then last में कौन से कौन से question इस साल examination में आ सकते हैं डाम शूर है साथ 65 नंबर का तो आपको क्लियर ही बता दूंगा कि इस टाइप का question examination में देखने को मिलेगा तब तक के लिए class bye bye take care thank you very much class इतना सपोर्ट करने के लिए और प्लीज सब्सक्राइब करके बाल आइकन दबा देना class 12 की जितने भ सब हमारे चला से जुड़ जाएं और हम सब मिलके इस बार 12 में 95 परसेंट 98 परसेंट इवन हम ट्राइब करेंगे एकलास अपने subject में 100 में से 100 दिलासकों अकाउंट इको BST के अंदर take care bye bye मिलेंगे next video